बिकवस्ट के घर से नॉमिनेशन को लेकर बड़ी ख़बर आ रही है जिहां किसने किसको नॉमिनेशन से बचाया है मैं हीना कुमावत फिल विल्डो पर आपको बताऊंगी तो घर में नॉमिनेशन टास था जिसमें हाउसमेड को दो नाम बताने थे जिसको वो नॉमिनेशन से सेव करना चाते हैं अली ने सबसे पहली शुरुआत करते हैं एजाज से एजाज ने अली और सुनाली को नॉमिनेशन से सेव किया है एजास राहुल वैदे ने गाता कि क्या ये अली गोनी से डर गए हैं तो एजास ने अली गोनी और सुनाली को नॉमिनेशन से सेव किया रुबीना ने अभिनव शुकला और निक्की तमबोली को निक्की ने राहुल वैदे और रुबीना को राहुल महाजन ने इजाज और अभिनव को राहुल वैदे ने निक्की और अली को यानि कि उन्होंने निक्की को माफ कर दिया क्यों अर्शी से तो अभी भी भी नराज है अर्शी ने अली और अजाज को यानि कि अर्शी ने राहुल वैदे को nomination से save नहीं किया है और यह अपने आप में बहुत बड़ी बात है क्योंकि अर्शी जो है माफी तो मांग रही थी लेकिन दिल से नहीं मांग रही थी शाहे जास्मिन ने अभिनव और अली को उनकी preference clear है अभिनव ने रुबीना और राहुल महाजन को यानि कि अभिनव ने जास्मिन को नहीं किया इस बार अली ने जास्मिन को और राहुल वैद्दे को उनकी preference हमेशा से clear है कि मैं इन दोनों को ही करूँगा और सुनाली ने राहुल वैद्दे और अर्शी को nomination से save किया है तो अब ऐसे में सबसे कम vote जिसको मिलेंगे जिसको लोग nomination से save नहीं करना चाहते है वो direct चला जाएगा nomination में तो वो दो सदस्यों का मुझे लगता है कि कुछ सदस्यों का देखना होगा हाला कि अभी तक इसमें राखी ने किसको save किया है वो भी अभी तक नहीं आया है क्योंकि भी like feed में टास्क चल रहा है इसको लेकर कोई भी update आता है तो हम आप तक लेकर जरूर आएगे